बॉलिवुड में आए दिन कोई ना कोई बुरी कबर सुनने में आती है और अब रन्बीर कपूर को लेकर सामने आई है बहुती बुरी कबर आज के इस वीडियो में आपको रन्बीर से जुड़ी एहम कबर देने वाले हैं तो वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा रन्बीर कपूर को ED की तरफ से एक सुमन भेजा गया है और 6 अक्टोबर को उन्हें ED के सामने पेशीच देनी है और अन्बीर कपूर के फैंस उनके लिए काफी परिशान है आपको बताते चलें के एक एक पेह महादेव जिसके ओनर की शादी थी और उस शादी में बहुत सारे सेलिप्रिटीज को परफार्म करने के लिए बुलाया गया था और इन सभी सेलिप्रिटीज को बहुती मोटी रकम दी गई थी शादी में परफॉर्म करने के लिए खबरे हैं कि 200 करोर रुपे तक की ट्रांजेक्शन की गई है और बॉलिवूड के बहुत सारे सेलिप्स थे जो इस शादी में परफॉर्म करने गए थे और शादी में इन सेलिप्स के लिए प्लेन का इंतिजाम किया गया था लेकिन इन सभी स्टार ने केश में पेमेंट ली थी और अब E.D. का कहना है के ये पेमेंट केश के थू ही क्यों की गई और ये 200 करोड की ट्राजेक्शन मनी लॉंडरिंग का केस भी बन सकता है इस केस में बॉलिवूट के केई सारे स्टार्स शामिल है जैसे के विचाल ददलानी, सनी लियोनी, नेहा ककर और इसी के साथ पाकिस्तानी सिंगर रात फतली खान और आत वसलम को भी सुमन बेजा गया है वो भी इस केस में शामिल है और हो सकता है के पुलीस इन सभी स्टार को भी पेशी के लिए बुलाए पर फिलाल सबकी निगाहे रनबीर कपूर पर है रनबीर कपूर को लेकर उनकी फेमिली इस वक्त गाफी परेशान नजर आ रही है और आल्याबने रनबीर की वज़ा से अपने सारे कामों से लिया है ब्रेक उन्होंने सबसे रुकेस्ट की है कि ये वक्त उनकी फेमिली के लिए काफी मुश्किल वक्त है और सभी उनकी फेमिली के लिए प्रे करें बेल दोस्तों आपका क्या कहना है इस खबर पर और अगर आप रनपीर कपूर को सपोर्ट कर रहें तो विडियो को लाइक जरूर कीजिएगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो इस चैनल को कर दें सब्सक्राइब और बेल आइक अन को प्रेज कर लें ताकि आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले और मजीद इसी लेटेस्ट नियूस जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहीएगा